हे डियर स्टूडेंट्स, आज हम Translation को डिटेल में करेंगे। इससे पहले हमने Translation का ओवरव्यू किया था, जहां पे हमने देखा था भाई Translation एग्जैक्टली कैसे होता है। ठीक है, आज हम इसको डिटेल में करेंगे टोटली। सो सबसे पहले देखिए भाई Translation जो कि Eukaryotes में है कहाँ पे होता है, लोकेशन क्या है। सो लोकेशन है बच्चों इसकी साइटोप्लाज्म। अगर आप प्रोकैरियोट्स में देखोगे तो प्रोकैरियोट्स में भी साइटोप्लाज्म के अंदर ही Translation होता है, बट वहाँ पे न्यूक्लियर बैरियर नहीं होता है एक्चुअली। ठीक है, तो Eukaryotes के अंदर जो ट्रांसक्रिप्शन और Translation प्रोसेस है दोनों अलग अलग जगह पे होते हैं। Eukaryotes के अंदर ट्रांसक्रिप्शन यानी कि एमआरएनए का बनना न्यूक्लियस के अंदर होता है और जो प्रोटीन बनता है वो साइटोप्लाज्म में बनता है। सो देखिए प्रोसेस क्या है, एक बार छोटा सा एक सीन देखते हैं, क्या चीज़ क्या Translation. सेल के अंदर जो डीएनए प्रेजेंट होता है बच्चों, डीएनए सबसे पहले एक छोटा सा एमआरएनए तैयार करता है। डीएनए के ऊपर कोई ना कोई जीन प्रेजेंट होगा, for example here is a gene. वो जीन क्या बनाएगा, एमआरएनए बनाएगा, और उस एमआरएनए से अब वो एमआरएनए जाएगा राइबोसोम के पास में। राइबोसोम की दो सब यूनिट पड़ी होती है साइटोप्लाज्म में, एक स्मॉलर सब यूनिट होती है, एक लार्जर सब यूनिट होती है। तो जो एमआरएनए है राइबोसोम के साथ जाकर के अटैच हो जाता है। अब इसके पास में टीआरएनए आएगा। अब टीआरएनए क्या है, ट्रांसफर आरएनए। मैंने टीआरएनए का स्ट्रक्चर आपको डिटेल में करवाया भी हुआ है, अगर किसी ने नहीं किया तो कर लीजिए जा करके। तो टीआरएनए क्या करेगा, टीआरएनए अमीनो एसिड को उठा उठा के लेकर आएगा। As the name indicating transfer RNA, तो ये क्या कर रहा है, अमीनो एसिड्स का ट्रांसफर कर रहा है यहाँ पे राइबोसोमल मशीनरी के पास में। और यहाँ पे जब आएंगे अमीनो एसिड, राइबोसोम के पास जब अमीनो एसिड आएंगे तो धीरे धीरे राइबोसोम के अंदर अमीनो एसिड आपस में ऐसे अटैच होते जाएंगे और एक चेन बन जाएगी जिसे हम बोलते हैं पॉलीपेप्टाइड चेन। और this polypeptide chain is also called protein. So in this way protein synthesis होता है। और एमआरएनए से प्रोटीन का बनना, एमआरएनए से प्रोटीन का बनना, इस प्रोसेस को बोलते हैं बच्चों Translation. डीएनए से आरएनए का बनना, इसको बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन। डीएनए से आरएनए का बनना, दिस इज ट्रांसक्रिप्शन. और आरएनए से प्रोटीन का बनना, दिस इज Translation. तो इसी Translation को हम डिटेल में करेंगे। तो देखिए कौन कौन से कंपोनेंट्स की हमें Translation में जरूरत पड़ेगी, कौन कौन सी चीजें इसमें इंक्लूड होगी। एमआरएनए इंक्लूड होगा, ऑब्वियसली हमने देखा ऊपर से एमआरएनए आ रहा है जो डीएनए बना रहा है। राइबोसोम इंक्लूड होगा। अब राइबोसोम कैसा है, 80S टाइप है। प्रोकैरियोट्स की अगर बात करोगे तो प्रोकैरियोट्स में और Eukaryotes के Translation में कोई ज्यादा फर्क नहीं है बच्चों, कुछ एक चीजों का डिफरेंस होता है। जैसे वहां पे जो राइबोसोम होता है वो 70S होता है, ओके, यहाँ पे 80S राइबोसोम है हमारा। तो 80S राइबोसोम की दो सब यूनिट्स होती है, एक 60S जो कि लार्जर सब यूनिट है, एक 40S जो कि स्मॉलर सब यूनिट है। तो इसमें यहाँ पे देख सकते हैं एक छोटी सब यूनिट दिखा रखी है, दिस इज 40S, और बड़े वाली जो सब यूनिट है ये हो जाएगी आपकी 60S सब यूनिट।
ट्रांसफर आरएनए की जरूरत पड़ेगी, अमीनो एसिड्स की जरूरत पड़ेगी, बहुत सारे अमीनो एसिड आपके साइटोप्लाज्म में बिखरे हुए हैं, उनकी जरूरत पड़ेगी क्योंकि अमीनो एसिड के जुड़ने से ही प्रोटीन बनता है। एंजाइम की जरूरत पड़ेगी जो पेप्टिडाइल ट्रांसफरेज एंजाइम है, और यही एंजाइम है जो अमीनो एसिड्स को आपस में जोड़ेगा, उनके बीच में पेप्टाइड बॉन्ड सिंथेसाइज करेगा, वो ये एंजाइम है। सो बड़ा इंपॉर्टेंट एंजाइम है पेप्टिडाइल ट्रांसफरेज। उसके बाद बच्चों कुछ फैक्टर्स की जरूरत पड़ेगी जिनको बोलते हैं हम, डिफरेंट डिफरेंट फैक्टर्स है यहाँ पे, like initiation factor, elongation factor, termination factors. तो आप यहाँ से ये भी समझ गए होंगे कि हम Translation को तीन स्टेप्स में करेंगे। हमने Translation को आगे तीन स्टेप्स में डिवाइड किया हुआ है, initiation, elongation and termination. Initiation factors initiation वाले स्टेप में चाहिएंगे, इलोंगेशन फैक्टर्स इलोंगेशन वाले स्टेप में हमें जरूरत पड़ेगी, और टर्मिनेशन फैक्टर्स की हमें सबसे लास्ट में जरूरत पड़ेगी, यानी कि जब हम जब पॉलीपेप्टाइड चेन का टर्मिनेशन होगा तब इनकी जरूरत पड़ेगी। अब देखिए ये एक एमआरएनए आपको दिखा रखा है। वैसे तो एमआरएनए का स्ट्रक्चर मैंने डिटेल में भी करवाया हुआ है, आप वो जाकर के देख सकते हैं। एक छोटा सा आपको ओवरव्यू दे देता हूं ताकि आपको ध्यान आ जाएगा। बच्चों जो एमआरएनए होता है इसको हम five prime to three prime read करते हैं, इस ऐसे इस डायरेक्शन में इसको रीड करते हैं, five prime to three prime. इसके स्टार्टिंग में मिथाइलेटेड ग्वानिन होता है जिसको हम बोलते हैं कैप, और लास्ट में पॉलीएडिनाइलेटेड टेल होती है। ये बार बार में दिख रहा है आपको ए ए ए, इसको बोलते हैं हम टेल, पॉलीएडिनाइलेटेड, क्योंकि एडिनाइन जो है वो बार बार आ रहा है, पॉलीएडिनाइलेटेड टेल होती है ये। उसके बाद यहाँ पे थोड़ी सी आगे चल करके पहला कोडोन होता है जिसे हम बोलते हैं स्टार्ट कोडोन। बच्चों स्टार्ट कोडोन हर मैसेंजर आरएनए के अंदर फिक्स होता है ए यू जी। तो हर हर किसी को पता होना चाहिए कि स्टार्ट कोडोन कौन सा होता है, ए यू जी। तो यहाँ पे तीन तीन के ऐसे हमें कोडोन्स मिलेंगे थ्री थ्री के पेयर में, लेकिन मैंने सारे नहीं लिखे हैं, मैंने एक पहला ही लिखा है क्योंकि ये सभी में फिक्स होता है, सभी एमआरएनए में फर्स्ट फिक्स होता है और लास्ट भी फिक्स होता है बच्चों। टेल से पहले होता है स्टॉप कोडोन, जहां पे प्रोसेस स्टॉप हो जाएगी। ओके, तो स्टॉप कोडोन कौन सा होता है? एक्चुअल में स्टॉप कोडोन तीन होते हैं, तीन में से कोई एक यहाँ पे मिलेगा, कोई एक। तो तीन स्टॉप कोडोन कौन कौन से होते हैं? तीन स्टॉप है ये युगा, युवा और युवाग, ऐसे याद रख सकते हो, युगा, युवा और युवाग, U G A, U A, U A G, these three are stop codons. इन तीनों में से कोई भी एक मिलेगा, तीनों नहीं मिलेंगे। जैसे कि यहाँ पे यू जी ए वाला दिखा रखा है हमें, ये वाला दिखा रखा है। ओके, बीच में स्ट्रक्चरल जीन्स होते हैं, यानी कि यहाँ से शुरू शुरुआत हो जाती है स्ट्रक्चरल जीन्स की ए यू जी से, और स्टॉप कोडॉन से पहले पहले यहाँ पे हमारे क्या है, स्ट्रक्चरल जीन्स है, तीन तीन के ट्रिपलेट में ऐसी। अब एक चीज ध्यान रखना, स्टार्ट कोडॉन से पहले जो भी सीक्वेंसेस है उनको बोलते हैं कोजैक सीक्वेंसेस। स्टार्ट कोडॉन से पहले जो भी ये पोर्शन है इसको बोलते हैं कोजैक सीक्वेंसेस। यहीं पे कोजैक सीक्वेंसेस पे ही राइबोसोम की बाइंडिंग होगी, और राइबोसोम में भी कौन सा सबसे पहले 40S सब यूनिट की बाइंडिंग कोजैक सीक्वेंस पे स्टार्टिंग में होती है। यहाँ पे कोजैक सीक्वेंस के ऊपर 40S सब यूनिट की बाइंडिंग होती है। तो देखो अब शुरू करते हैं इसका first step, that is initiation.
इनिशिएशन के अंदर टोटल नाइन इनिशिएशन फैक्टर्स होते हैं। अभी बताऊंगा थोड़ा सा रुक के कि वो नाइन इनिशिएशन फैक्टर कौन कौन से हैं। इन नाइन में से मुझे जो इंपॉर्टेंट लगे मैं सिर्फ आपको वही बताऊंगा, सारे नाइन के नाइन नहीं बताऊंगा, सात या आठ आपको बता दूंगा मेन मेन से, जिनके फंक्शन क्या होते हैं वो भी बता दूंगा। अब देखिए नाइन इनिशिएशन फैक्टर के बारे में बात करने से पहले आपको दो स्टेप जानने जरूरी हैं। सबसे पहले क्या होता है, एक्टिवेशन ऑफ अमाइनो एसिड्स। कैसे होता है activation of amino acids? These are activated by ATP and an enzyme amino acyl synthetase. देखिए मान लो ये एक अमीनो एसिड है, अब इसका एक्टिवेशन कैसे होगा, इसके साथ एटीपी अटैच हो जाएंगे और एंजाइम अटैच हो जाएगा। तो डायग्राम में देखो यहाँ पे एटीपी इसके साथ जब अटैच हुआ तो ये चेंज हो गया एएमपी में, मतलब कि एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट जो था एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट में चेंज हो गया। मतलब कि मोनो ट्राई का मतलब यहाँ पे तीन फॉस्फे फॉस्फोरस थे इसके पास में, लेकिन यहाँ पे कितना एक, मोनो का मतलब एक, मोनोफॉस्फेट, दैट मीन्स दो फॉस्फेट इसने रिलीज कर दिए। और जब फास्फोरस रिलीज होते हैं तो एनर्जी निकलती है, एनर्जी लिबरेट होती है, तो उस एनर्जी के कारण ये अमीनो एसिड अब चार्ज हो चुका है, एक्टिवेटेड हो चुका है, और साथ में इसके एंजाइम भी अटैच हो चुका है। तो एंजाइम ने और एटीपी से निकलने वाली एनर्जी ने इस अमीनो एसिड को क्या कर दिया, एक्टिवेट कर दिया। अब हम इस कंप्लीट कॉम्प्लेक्स को बोलेंगे एक्टिवेटेड अमीनो एसिड कॉम्प्लेक्स। तो एक्टिवेटेड अमीनो एसिड कॉम्प्लेक्स में क्या क्या है, अमीनो एसिड है, एएमपी है और एंजाइम है। This is first step. Now see the next step. अब देखिए, अब ये जो amino acid, activated amino acid है, ये ट्रांसफर आरएनए के ऊपर जाकर के अटैच होना है। So here is amino acid complex, AMP और एंजाइम, ये जाकर के ट्रांसफर आरएनए के ऊपर अटैच हो गया यहाँ पे थ्री प्राइम हाइड्रोक्सिल ग्रुप पे। ये कंप्लीट कॉम्प्लेक्स जाकर के थ्री प्राइम हाइड्रोक्सिल ग्रुप पे अटैच हो जाएगा। जैसे ही ये यहाँ पे अटैच होगा तो एएमपी और एंजाइम रिलीज हो जाएंगे। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं टीआरएनए के ऊपर अमीनो एसिड बाइंड हो गया और जैसे ही बाइंड हुआ एएमपी भी निकल गया, एंजाइम भी निकल गया, क्योंकि इनका काम अब कंप्लीट हो चुका है। सो नाउ टीआरएनए के सिर पे क्या बैठा है, amino acid. Okay, now let's talk about initiation factors.
एक बात सबको ध्यान रखने की, ये जो इनिशिएशन फैक्टर लगभग साइमल्टेनियसली काम कर रहे हैं, ऑलमोस्ट ये सारे के सारे एक ही टाइम पे काम कर रहे हैं और बहुत सारी चीज़ें हो रही है। तो हम इनको एक एक करके देखते हैं। जैसे कि पहला initiation factor E I F two, E का मतलब है कि, कि हम Eukaryotes के बारे में बात करें तो इन सभी के आगे ई लगा हुआ है। ओके, I F का मतलब है इनिशिएशन फैक्टर, स्मॉल ई का मतलब है कि ये, ये Eukaryotes के बारे में बात चली है इसलिए ई लगा हुआ है यहाँ पे। तो ई I F two क्या करता है, help in binding of T R N A to forty S sub unit at Kozak sequence. This is Kozak sequence, this is start codon A U G. A U G से पहले पहले मैंने बताई थी आपको कोजैक सीक्वेंस होती है, तो यहाँ पे फोर्टी एस सब यूनिट सबसे पहले आकर के शुरू में बाइंड हो जाती है। अब इस फोर्टी एस सब यूनिट के साथ में जो फर्स्ट टी आर एन ए आएगा उसकी बाइंडिंग के लिए ई I F two की जरूरत पड़ती है। फोर्टी एस सब यूनिट तो बाइंड होगी, अब इसके साथ टी आर एन ए बाइंड होगा और टी आर एन ए के सिर पे कौन बैठा है, अमाइनो एसिड। टी आर एन ए किसको लेकर के आया है, अमीनो एसिड को लेकर के आया। तो इसका यहाँ पे बाइंडिंग किसकी हेल्प से होगी, ई I F two की हेल्प से हो जाएगी। Then what will happen, next E I F two B and E I F two three, ये क्या करेंगे, bind with forty S and prevent premature attachment of larger sub unit. ये फोर्टी एस के साथ में बाइंड हो जाएंगे और लार्जर सब यूनिट को पास नहीं आने देंगे। तो देखो डायग्राम में देखो, एक एक डायग्राम बनाया हुआ था कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो यहाँ पे देखो दो मैंने ये दिखाए, खंबे से दिखा दिए, ई I F two B और ई I F three. ये क्या कर रहे हैं, सिक्सटी एस लार्जर सब यूनिट को अभी अटैच नहीं होने दे रहे, क्योंकि अभी इसकी ज़रूरत नहीं है, अभी कुछ छोटे मोटे काम बचे हुए हैं, तो अभी ये प्री मैच्योर सिचुएशन है, इसीलिए अभी सिक्सटी एस को बोला जा रहा है भाई तो अभी थोड़ा सा वेट कर ले, अभी तेरी ज़रूरत नहीं है, जब तेरी ज़रूरत पड़ेगी तो तेरे को बुला लेंगे। ओके, then next factor है E I F four A. ये क्या करता है, remove secondary structure from M R N A. अब देखो ए यू जी से पहले कोजैक सीक्वेंस में कुछ ऐसे स्ट्रक्चर, ऐसी सीक्वेंसेस होती है, ऐसी लूप्स होती है लाइक this. Okay, इनको बोलते हैं, these are secondary structures. ये सेकेंडरी स्ट्रक्चर दिक्कत करते हैं प्रोसेस को आगे बढ़ने में, क्योंकि इसकी, इनके कारण, सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स के कारण जो ये फोर्टी एस सब यूनिट है ये आगे नहीं बढ़ पाएगी। तो इनको हटाना जरूरी है, इन बैरियर्स को, इन ये जो लूप्स हैं इनको हटाना जरूरी है। तो इन लूप्स को हटाने में कौन हेल्प करेगा, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है E I F four A remove secondary structures. तो यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं कि ये पहले तो लूप बनी हुई है, बट अब ये देखो बिल्कुल सीधा हो गया है, that means there is no loop. Okay, Kozak sequence पे जो लूप थी, जो सेकेंडरी स्ट्रक्चर थे, that has been removed, हट चुके हैं वो। आगे देखिए, उसके बाद है E I F four B. ये क्या करेगा, help forty S sub unit to find this start codon.
फोर्टी एस सब यूनिट को पहुंचना है स्टार्ट कोडोन तक, इस डायरेक्शन में जाना है, लेकिन इसको पहचान नहीं है, ये पहचान नहीं सकती कि स्टार्ट कोडोन कौन सा होता है। सो ये जो फैक्टर है ई I F four B, ये फोर्टी एस सब यूनिट को स्टार्ट कोडोन को पहचानने में, फाइंड आउट करने में उसको हेल्प करता है। तो यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में इसको E I F four B help करेगा। तो ये देखिए आगे लाइव डायग्राम मैंने स्टार बना के दिखा रखा है, तो ये स्टार क्या है, E I F four B, और ये ए यू जी तक इसको लेकर के जाएगा और बताएगा भाई ये है तेरी मंजिल, यहाँ तक तेरे को जाना था, यहाँ से मतलब तेरे को शुरुआत करनी थी। Then there are two more factors, E I F four E और E I F four G. ये दोनों क्या करते हैं, फोर ई जो है ये फाइव प्राइम कैप पे अटैच हो जाएगा, ये दिखा रखा है फाइव प्राइम कैप के ऊपर ये अटैच हो जाता है, और फोर जी जो है ये पॉली ए टेल पे लास्ट में जा करके अटैच हो जाता है, ताकि कैप का और टेल का पता चल जाए भाई कैप कौन सा है और टेल कौन सा है। तो ये स्टार्टिंग एक्चुअली में ना ये दोनों स्टार्ट में ही जाकर के अटैच हो गए थे, ठीक है। जैसे कि मैंने शुरू में इसीलिए बोला था कि सारे के सारे फैक्टर एक टाइम पे ही काम कर रहे हैं। ओके, then E I F five, अब ऑलमोस्ट सारा काम हो चुका है। सो ई I F five क्या करेगा, help in binding of larger sub unit sixty S with forty S and remove other initiation factors. तो ये बोलेगा कि लार्जर सब यूनिट क्योंकि अब आप अटैच हो सकते हो, अब सारा काम कंप्लीट हो चुका है। तो जैसे ही सिक्सटी एस सब यूनिट यहाँ पे अटैच होती है, बाकी के जो इनिशिएशन फैक्टर्स थे वो रिमूव हो जाएंगे। आसपास इतने सारे इनिशिएशन फैक्टर अटैच हो जाते हैं, उन सभी को अब रिमूव कर दिया जाता है, भाई आप अपने घर जाओ, आपकी अब कोई ज़रूरत नहीं है। तो अब सिक्सटी एस सब यूनिट जो है, लार्जर जो सब यूनिट है स्मॉलर सब यूनिट के साथ में अटैच हो चुकी है। ओके, अब ये इस डायरेक्शन में इजीली मूव कर सकते हैं, ट्रांसलोकेशन अब हो सकती है। तो ये था हमारा इनिशिएशन। अब देखते हैं इलोंगेशन कैसे होता है। स्टूडेंट्स, इलोंगेशन स्टेप को समझने से पहले आपको कुछ पॉइंट्स जान लेना जरूरी है। देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल जो फोर्टी एस और सिक्सटी एस सब यूनिट है, जब सिक्सटी एस सब यूनिट यहाँ पे बाइंड होती है तो इनकी बाइंडिंग के लिए एक आयन की भी जरूरत होती है, that is magnesium ion. Magnesium ion की प्रॉपर कंसंट्रेशन जब होगी तभी सिक्सटी एस सब यूनिट जाके फोर्टी एस के साथ में बाइंड हो सकती है। तो मैग्नीशियम आयन ने क्या किया, सिक्सटी एस सब यूनिट को हेल्प किया फोर्टी एस सब यूनिट के साथ में बाइंड होने में। तो इस आयन का नाम ध्यान रखना आपको, magnesium ion. Then sixty S sub unit का स्ट्रक्चर आपको आना चाहिए, तभी आपको ये पूरा का पूरा प्रोसेस समझ में आएगा। तो ये देखो सिक्सटी एस सब यूनिट का स्ट्रक्चर दिखाया हुआ है, लार्जर सब यूनिट का स्ट्रक्चर है। यहाँ पे तीन साइट होती है, ई साइट, पी साइट और ए साइट। ई साइट बोले तो एग्जिट साइट, पी साइट का मतलब पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन साइट, यानी कि पी साइट के ऊपर ही अमीनो एसिड आपस में अटैच होंगे। ए साइट का मतलब है अमीनो एसाइल साइट, यानी कि नेक्स्ट जो टी आर एन ए आएगा वो ए साइट पे आएगा। अभी जब करवाऊंगा तो आपको समझ में भी आ जाएगा क्या मतलब है, कैसे होता है यहाँ पे काम।
देखो एक बात ध्यान रखना, पहला जो tRNA, first tRNA attaches over P site. पहला जब टीआरएनए आएगा अमीनो एसिड को लेकर के तो वो यहाँ पे आकर के बाइंड होगा, पी साइट के ऊपर पहला टीआरएनए आता है और बाकी के जितने भी टीआरएनए आएंगे वो सारे के सारे ए साइट पे आएंगे। All other tRNA attaches over A site. So next जो भी आएगा वो आकर के ए साइट के ऊपर अटैच होगा। First tRNA always attach over P site, next और other RNA always, tRNA always attaches over A site. Then translocation start हो जाएगी राइबोसोमल कॉम्प्लेक्स की। तो राइबोसोमल कॉम्प्लेक्स जो है वो थ्री प्राइम की तरफ आगे एक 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 करके बढ़ता रहेगा और अमीनो एसिड आपस में जुड़ते रहेंगे। अब यहाँ पे इस प्रोसेस के लिए आपको तीन इलोंगेशन फैक्टर्स का पता होना चाहिए। एक है E elongation factor that is E F one alpha and E F one beta and E F two. ये वन अल्फा क्या करता है, deliver T R N A on A site, A site के ऊपर टीआरएनए को डिलीवर करता है। वन बीटा क्या करता है, release of E E F one alpha, काम होने के बाद इसको ऊपर वाली सब यूनिट को हटा देता है। और ई ई एफ टू ये क्या करता है, सब यूनिट को ट्रांसलोकेट होने में हेल्प करता है। एक एक कदम बार बार ये कॉम्प्लेक्स आगे बढ़ता रहेगा तो इस ट्रांसलोकेशन में ये वाला हेल्प करता है। This is very very I M P. Next translocation वाला इंपॉर्टेंट है बच्चों। अब देखते हैं कि ट्रांसलोकेशन कैसे होता है। So I have drawn a lot of diagrams ताकि आपको अच्छे से ये कंसेप्ट क्लियर हो जाए। बहुत डायग्राम बनाए मैंने यहाँ पे, ये देखिए। सबसे पहले देखिए क्या हो रहा है यहाँ पे। मैंने बताया था ना कि पहला जो टीआरएनए होगा, पहला टीआरएनए पी साइट पे आकर के अटैच होगा। तो यहाँ पे देखो पहला टीआरएनए पी साइट पे आकर के अटैच हो गया और एमआरएनए की जो सीक्वेंस यहाँ पे रहती है वो कौन सी है, AUG, that is start codon, क्योंकि पहला स्टार्ट कोडोन यही है तो इसी के ऊपर टीआरएनए आएगा। और टीआरएनए के ऊपर जो अमीनो एसिड होता है, फर्स्ट अमीनो एसिड वो होता है मैथियोनिन। ये देखो लिखा हुआ है एमईटी लिखा हुआ है, I hope कि आप देख पा रहे हैं। This is methionine, M E T, M E T लिखा हुआ है, मैथियोनिन। यानी कि पहला अमीनो एसिड हमेशा किसी भी प्रोटीन चेन का पहला अमीनो एसिड मैथियोनिन होता है, क्योंकि यहाँ पे फर्स्ट कोडोन फिक्स होता है, दैट इज AUG। आपको पता है टीआरएनए के नीचे ये आर्म बनाई हुई है, क्यों बनाई हुई है, क्योंकि ये एंटी कोडोन आर्म है, ठीक है। एमआरएनए के ऊपर कोडोन होता है, टीआरएनए के ऊपर क्या होता है, एंटी कोडोन। तो कोडोन और एंटी कोडोन आपस में जुड़ जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखो, पहला तो आ गया यहाँ पे पी साइट पे, अब नेक्स्ट आना है ए साइट के ऊपर। सो नेक्स्ट डायग्राम में हमने दिखाया है, नेक्स्ट टीआरएनए आया और यहाँ पे ए साइट के ऊपर यहाँ पे कोई ना कोई कोडोन होगा एमआरएनए का, उसके साथ में ये अटैच हो जाएगा। Okay, so there are a lot of tRNA, एक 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 करके यहाँ पे अटैच होते रहते हैं। अब पहला जो टीआरएनए था वो पी साइट पे बाइंड हुआ, नेक्स्ट सेकंड जो टीआरएनए वो हुआ ए साइट पे बाइंड। अब नेक्स्ट कहाँ पे बाइंड होगा, तो नेक्स्ट को जगह तो है ही नहीं, तो ये जो राइबोसोमल कॉम्प्लेक्स है ये एक कदम आगे शिफ्ट होगा। ये कंप्लीट जो मशीनरी है राइबोसोम की ये एक कदम आगे शिफ्ट हो जाएगी, जिसके कारण यहाँ पे जो चीज़ थी वो ई साइट पे आ जाएगी, ये वाला टीआरएनए पी साइट पे आ जाएगा और ऊपर से एक फिर ए साइट खाली होगी थी तो उस पर आ जाएगा। तो ये आगे से आगे से स्विच हो जाएंगे।
That is called translocation. तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये देखिए, ओके, ये ए यू जी अब लास्ट में पहुंच गया क्योंकि ये जो अब पूरी मशीन है ये एक कदम आगे शिफ्ट हो चुकी है। तो अब ये था हमारा पहला टी आर एन ए, इसके ऊपर अमीनो एसिड है, this is second T R N A, this is third T R N A. अब क्या होगा, जैसे ही फर्स्ट टी आर एन ए जो शुरू में आया था वो E R N A, E site पे पहुंचेगा, this is E site, E site मतलब एग्जिट साइट। तो अब T R N A E site पे आते ही एग्जिट कर जाएगा, बाहर निकल जाएगा, रिलीज हो जाएगा। बट रिलीज होने से पहले क्या करता है बच्चों, इसके ऊपर जो अमीनो एसिड है ये उसको यहीं पे छोड़ जाएगा, और ये अमीनो एसिड क्या करेगा, इस वाले अमीनो एसिड के साथ में यहाँ पे ऐसे बॉन्ड बना लेगा, दैट इज पेप्टाइड बॉन्ड। अब ये पेप्टाइड बॉन्ड कौन बनाने में हेल्प करेगा, कौन बनाएगा इस पेप्टाइड बॉन्ड को? तो यहाँ पे देखो पी साइट के नीचे मैंने क्या, क्या दिखा रखा है, ये देखिए पी साइट पे मैंने नीचे एक एंजाइम दिखा रखा है, that is called peptidyl transferase, that is called peptidyl transferase. ये क्या करता है, join amino acid to make polypeptide chain. तो यहाँ पे इन दोनों को आपस में ऐसे कनेक्ट करवा देगा और खुद ये टीआरएनए जो है यहाँ से बाहर निकल जाएगा। ओके, अब ये आगे आगे ये जगह खाली होगी क्योंकि ये वाला टीआरएनए तो निकल चुका है, रिलीज हो चुका है। अब ये जगह ई साइट खाली होगी, ये अगेन एक एक कदम आगे स्विच हो जाएंगे। तो देखिए इस टाइप से ये प्रोसेस कॉन्टीन्यूसली चलता रहेगा और राइबोसोम की जो कंप्लीट मशीनरी है वो एक एक कदम आगे बढ़ती रहेगी। और ये देखो अब नेक्स्ट ये ऐसे खाली हो जाएगा, अपना जो अमीनो एसिड था वो इनको दे देगा और ये निकल जाएगा। अब ये वाला इधर आएगा, ये वाला इधर आएगा और यहाँ से कोई नया टीआरएनए आएगा वो ए साइड पे आ जाएगा। तो ये कंप्लीट आगे से आगे स्विच होते रहेंगे और अपना अपना अमीनो एसिड यहाँ पे देते रहेंगे। अमीनो एसिड की जो ज्वाइनिंग हो रही है वो पी साइट के ऊपर हो रही है, बात ध्यान रखना क्योंकि पी साइट के पास में ही एंजाइम है, कौन सा, पेप्टिडाइल ट्रांसफरेज। यहाँ पे दिखाया हुआ है पेप्टिडाइल ट्रांसफरेज, ये छोटा सा बच्चा सा दिखा रखा है in the form of peptidyl transferase. So at last क्या होगा, ये पूरा राइबोसोमल कॉम्प्लेक्स जो है वो थ्री प्राइम के एंड तक पहुंच जाएगा, जहां पे हमारा क्या है, स्टॉप कोडोन है। एट लास्ट बताया था ना, स्टॉप कोडोन है ए यू जी, युगा युवा युवाग में से कुछ भी हो सकता है, not A U G sorry U G A, ठीक है, युगा युवा युवाग, ऐसे ध्यान रख सकते हैं आप। इनमें से कोई भी एक स्टॉप कोडन यहाँ पे होगा तो ये लास्ट ये मशीनरी जो ऐसे चलते चलते कंटिन्यूसली यहाँ पे पहुंच जाएगी। क्यों देखें, और ये एक लंबी सी पॉलीपेप्टाइड चेन बन जाती है यहाँ पे। अब जब ये कंप्लीट पॉलीपेप्टाइड चेन बन जाती है तो इस पॉलीपेप्टाइड चेन को यहाँ से रिमूव करना भी जरूरी है, दैट इज टर्मिनेशन। तो ये होगा हमारा लास्ट स्टेप में, टर्मिनेशन स्टेप में। तो यहाँ से कैसे ये चेन रिमूव होती है और कैसे ये असेंबली जो राइबोसोम की कैसे यहाँ से सेपरेट होती है, उसको मैं आपको नेक्स्ट लास्ट स्टेप में दिखाता हूँ, that is our termination step.
देखिए, और इस इनका जो आज मैं आपको ये करवा रहा हूँ इसका pdf मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहाँ से आप pdf डाउनलोड करके अपनी कॉपी में नोट कर सकते हैं या आप वीडियो को देख के भी नोट कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। देखिए टर्मिनेशन में क्या है, सिर्फ एक ही रिलीजिंग फैक्टर आपको ध्यान रखना, only one releasing factor, that is E R F one. R F मतलब के रिलीजिंग फैक्टर। ERF1 को यूनिवर्सल रिलीजिंग फैक्टर भी बोलते हैं क्योंकि एकमात्र रिलीजिंग फैक्टर है जो चेन को और राइबोसोम, राइबोसोमल असेंबली को रिलीज करवाता है। It can recognise all three stop codon at three prime end. ये तीनों में से किसी भी स्टॉप कोडोन को पहचान सकता है। थ्री प्राइम एंड पे स्टॉप कोडोन प्रेजेंट होंगे, तीनों में से किसी भी एक को ये पहचान में सक्षम है। ERF1 के साथ इसका एक फ्रेंड भी होता है, दैट इज एक छोटा सा रिलीजिंग फैक्टर जिसको बोलते हैं ERF3, act as assistant. ये बोलता है भाई तू अकेला नहीं है इस काम में, मैं तेरी थोड़ी सी मदद कर दूंगा। तो कहता है कि ठीक है। सो ERF3 क्या करता है, act as assistant of ERF1 and help to release polypeptide chain. तो यहाँ पे डायग्राम में देखिए कहानी समझ में आ जाएगी एग्जैक्टली। ये देखो चेन तो बन चुकी है, कंप्लीट चेन तैयार है। अब इसको चेन को हटाना है यहाँ से। तो ERF1 आया और 40S के साथ आकर के बाइंड हो गया और यहाँ पे स्टॉप कोडॉन को उसने पहचान लिया। ERF को पता चल गया भाई स्टॉप कोडॉन आ चुका है, दैट मीन्स अब इन दोनों को, स्मॉलर सब यूनिट को लार्जर सब यूनिट को सेपरेट करना है। तो ERF1 क्या करेगा, दोनों सब यूनिट को अलग अलग कर देगा। और ERF1 के साथ में देखो इसका असिस्टेंट, इसका फ्रेंड भी है, दैट इज ERF3। ये क्या करेगा, इस पॉलीपेप्टाइड चेन को यहाँ से सेपरेट कर देगा। तो ये सारी चीज़ें अब अलग अलग हो जाएगी, मतलब कि रिलीज हो जाएगी। तो देखिए फोर्टी एस सब यूनिट अलग होगी, सिक्सटी एस भी थी वो भी अलग होगी, पॉलीपेप्टाइड चेन भी सेपरेट हो चुकी है, जो कि हमारा क्या है, प्रोटीन मॉलिक्यूल। ओके, तो इस टाइप से Translation कंप्लीट हो जाता है। और ये mRNA है इसका क्या होगा, ये डिस्ट्रॉय हो जाएगा, डिग्रेड हो जाएगा अब थोड़ी देर में, ठीक है। और फोर्टी एस और सिक्सटी एस नेक्स्ट टाइम काम आ जाएंगे जब नेक्स्ट कोई mRNA आएगा। तो इस टाइप से ये कंप्लीट Translation का प्रोसेस होता है। सो आई होप कि कंप्लीट प्रोसेस आपको अच्छे से समझ में आ चुका है। दैट्स इट, मिलते हैं किसी नेक्स्ट Lecture में। Thank you so much.